Download now.
आदाब, मैं नीता सिंह हाजिर हूँ हिंदुस्तान भर की सोशियो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इश्यूज पर खास प्रोग्राम लेकर। यह है इंडिया। हमारे इस खास प्रोग्राम में आज बात दिल्ली में हुए जी ट्वेंटी समिट की। जी हाँ, राजधानी दिल्ली में G twenty leader summit organise किया गया, जिसमें जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के हेड ऑफ स्टेट्स और गवर्नमेंट के अलावा दुनिया भर से दूसरे कई डेलीगेट्स प्रगति मैदान में बने भारत मंडपम में एक प्लेटफॉर्म पर जमा हुए। और ख़ास बात ये रही कि G twenty international economic cooperation का एक प्रीमियर फोरम है। ऐसे में हम हम ये समझना चाहेंगे, ये ज़रूरी भी है कि देश की राजधानी में ऑर्गेनाइज हुए इस हाई प्रोफाइल इवेंट में जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंट कंट्री के तौर पर हमारा अचीवमेंट क्या रहा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तीन खास मेहमान। हमारे साथ former Indian diplomat ambassador Virendra Gupta हैं, Indian Council for Research on International Economic Relations में प्रोफेसर अर्पिता मुखर्जी और M P I D S A में senior fellow doctor Rajiv Nayan. आप तीनों का हमारे स्टूडियो में welcome है। हम बात कर रहे हैं कि इंडिया की प्रेसिडेंसी जी ट्वेंटी की जो अभी की है, दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया, कितना बड़ा अचीवमेंट ये रहा है। आपसे जानना चाहेंगे प्रोफेसर अर्पिता, अगर हम इसको इकॉनमी के लिहाज से देखें, जो इस समय जो सिनेरियो चल रहा है, तो कैसे आप देखती हैं रैपिड फाइनेंशियल इंक्लूजन के तौर पर इसको, कितना बड़ा अचीवमेंट?
देखिए, अभी अगर आप जी ट्वेंटी के थोड़े आगे से ही जब जी ट्वेंटी के मीटिंग्स चल रहे तभी आप देखिएगा कि इंडिया की डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का कितनी सपोर्ट आ रहा है, जैसे सिंगापुर से आया, फ्रांस से आया, कई और देशों से आया। अगर आप दूसरे तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर का देखें तो ये जो कॉरिडोर जो बना रहे हैं यूरोपियन यूनियन, मिडिल ईस्ट में, ये भी एक बड़ा अचीवमेंट है।
हम्म
अगर ये हमारा इंडिया का डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, हमारा रेल कॉरिडोर प्रोजेक्ट्स थोड़ा स्लो है, अगर हमें इसमें इन्वेस्टमेंट आ जाए तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
हम्म
जी ट्वेंटी को होस्ट करने के लिए हमने जो जी ट्वेंटी को इंडिया की लेंथ एंड ब्रेथ में ले गई, तो हर सिटी में कुछ कंस्ट्रक्शन हुआ, हर सिटी में कुछ टूरिज्म हुई, हर सिटी में कुछ एम्प्लॉयमेंट हुआ। तो ये एक इन इटसेल्फ आपने inclusive state growth and inclusive pan India growth इसको कह सकते हैं।
जी।
मगर अब जी ट्वेंटी के अगर आप हिस्ट्री को देखें तो जी ट्वेंटी में जो इकोनॉमिक मुद्दे आते हैं वो जी ट्वेंटी उसको रिजॉल्व नहीं करता, वो आठ महीने में रिजॉल्व नहीं होता, वो मुद्दा वो फोरम पे ले जाते हैं।
हम्म
जैसे मानिए पहले जब digital tax on e commerce और डिजिटल टैक्स ऑन ऑनलाइन, ये सब बातें आ रही थी। बाद में वो OECD ने पिकअप कर लिया।
हम्म।
हाँ, sharing of data with a trust Osaka track में था, जापान का मुद्दा, वो किसी ने पिकअप किया। अब डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसे ही, या एआई को कैसे गवर्न करना चाहिए, ऐसे ही मुद्दे होंगे जो कोई ना कोई पिकअप करेगा।
जी।
इंस्टीट्यूट्स इसमें से आगे जाके इंस्टीट्यूट्स को इसको मुद्दे को पिकअप करना पड़ेगा।
हम्म।
जैसे OECD, जैसे OECD का टीवा का ऑलरेडी एक डेटाबेस है जिसमें वो ग्लोबल वैल्यू चेन मैप करता है, और इसमें लिखा भी है ग्लोबल वैल्यू चेन को मैप करना है, तो इसको आगे जाके इंस्टीट्यूट्स को इसको पिकअप करना पड़ेगा, डब्ल्यूटीओ को इसको पिकअप करना पड़ेगा, तभी आपकी जो सक्सेस होगी ना वो इम्प्लीमेंट होगा।
हम्म। जी।
ये जी ट्वेंटी का एज सच कोई कमिटमेंट तो है नहीं, It's not like WTO.
जी।
Trade के आप एंगल से देखिए तो ये डब्ल्यूटीओ है नहीं या कोई और फोरम नहीं है जहाँ पे आप जाके साइन करते हो, आपको करना पड़ता है।
हम्म।
यहाँ पे आप साइन करते हो in a futuristic good environment for economics, that's the situation.
ji. जी, तो ये डिजिटलाइजेशन की बात हुई है और ये कहा गया है कि shared digital systems, collection of shared digital systems की बात हो रही है, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर डीपीआई की बात हो रही है यहाँ पर, और इसी के बेसिस पे जीडीपीआईआर बनाने की बात हो रही है। आपसे जानना चाहेंगे डॉक्टर राजीव, अगर हम मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो क्या कुछ देखने को मिला?
देखिए, यह भी अपने आप में एक मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन है। कुछ लोग इसे मिनी लैटरल भी कह देते हैं, ठीक है, शब्दों का खेल है, लेकिन ब्रॉडली जो विस्तार से अगर देखेंगे तो यह भी बहुपक्षीय संस्थान ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखिए, एक बहुपक्षीय संस्थान वास्तविक रूप से बहुपक्षीय बन गई। अब इसमें पचपन राष्ट्रों का फिर से समावेश जब हो गया तो निश्चित ही एक इससे अच्छा क्या रिप्रेजेंटेशन हो सकता है कोई भी मल्टीलैटरल जो वर्ड शब्द का आपने चुनाव किया उसको बनने में।
हम्म।
तो पहली तो बात है कि इसमें जो सदस्यता बढ़ी है तो इसमें सदस्यता के साथ साथ पचास और पचपन और राष्ट्रों का विचार भी इसमें जुड़ेंगे, उनकी समस्याएं भी जुड़ेंगी, उनकी साझा शक्ति भी जुड़ेंगी, उनके साझा संस्थान संसाधन भी जुड़ेंगे।
हम्म।
तो ये एक तो पहला मैं पहला मैं मानता हूँ कि मल्टीलैटरलिज्म का एक प्रोग्रेस हुआ और विकास हुआ। दूसरी बात आप देखेंगे तो मल्टीलैटरलिज्म का जो एक इंस्टीट्यूशन तो है नहीं, एक तरह से यह ग्रुप है, एक कोऑर्डिनेशन और, और इम्प्लीमेंटेशन क्रियान्वयन का कार्य ज़्यादातर जी बीस से माना जाता है। आप उठा के जितने ग्रुप्स बाकी भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं एजेंडा मोटा मोटी थोड़ा सा आगे पीछे ब्रॉडली लगभग एक ही है, लेकिन किस तरह साथ बैठकर इन सारे विषयों को आगे ले जाया जाए, तो साथ बैठने के बाद साझा शक्ति को एक साथ लाकर और जो भी वैश्विक जो चुनौतियां हैं, साझी चुनौतियां हैं, और विशेष करके आर्थिक क्षेत्र में जो आ रही हैं, उनको हम कैसे मिले, कैसे उसका सामना करें।
हम्म।
इसके लिए यह काफ़ी अच्छा एक अभी बताया कि एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हो जाने के चलते काफ़ी मदद मिलेगी। दूसरी बात और एक और बात है, संस्थान हैं, संस्थान डब्ल्यूटीओ का भी जिक्र हुआ, डब्ल्यूटीओ के अलावा भी बहुत सारे संस्थानों का इसमें जिक्र किया गया है। अब है कि विभिन्न विषयों का, देखिए मूलभूत विषय तो फाइनेंस ही है, आर्थिक विषय ही है, बाकी जितने विषय आते हैं उन उनके चलते अर्थव्यवस्था पर इम्पैक्ट पड़ती है और असर होता है, या उस अर्थव्यवस्था के चलते उन विषयों पर जो असर होता है, जुड़ा हुआ है, एकीकृत है, लेकिन कोर में वही है।
हम्म। हम्म।
तो उन सब के सारे विषयों, एफ ए टी एफ का भी इसमें देखिए जिक्र किया गया है। उसका टेररिज्म आज अभी हम बात कर रहे थे एम्बेसडर वीरेंद्र गुप्ता साहब, वो कह रहे थे किस तरह से सुरक्षा का पर भी ध्यान दिया गया है।
हम्म।
तो देखिए एफ ए टी एफ एक बहुत ही फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो बहुत ही मजबूत संस्था के रूप में यूनाइटेड नेशन से ज़्यादा <laughs> बड़ी संस्था इसको माना जा, जा रहा है कि जिसमें कि आतंकवाद का सामना करने में और जिस तरह से पाकिस्तान को थोड़ा दरकिनार किया तो उनका भी दिया गया, उनके साथ कैसे कार्य करें इसकी भी बात की गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बाकी जो विश्व की संस्थाएं हैं उससे कैसे काम किया जा सकता है, साथ साथ किस तरह से जब इन सारे इन जितने संस्थाओं को चलाने के लिए कुछ ना कुछ कानून होंगे जिसे कि हम रेजीम कहते हैं, तो इस रेजीम में को कैसे इनको हम मजबूत करें और जहां गैप्स आ रहे हैं तो उन कानूनों को भी इन संस्थाओं में कैसे लाया जाए और कैसे जहां पर गैप्स है, जहां पर कहीं भी कमी नज़र आ रही है उसको कैसे मजबूत किया जाए।
हम्म। हम्म।
जैसे इसमें क्रिप्टो करेंसी के बाद क्रिप्टो की गई है, अब उसको कैसे रेगुलेशन लाया जाए, उसका क्या रेगुलेटरी फ्रेमवर्क किया जाए।
हम्म। हम्म।
देखिए इस पर भी एक शुरुआत तो की गई है कि इसे कैसे आगे बढ़ाया जाए, शिक्षा के क्षेत्र में कैसे बढ़कर हम आगे इसको मल्टीलैटरल एक, एक इसको दे, किस तरह से हम एक दिशा दें, किस तरह से हम बाकी भी क्षेत्र में जैसे अभी महिलाओं का महिलाओं का एम्पावरमेंट की भी बात इसमें की गई है।
हम्म। जी।
तो महिलाओं का अगर हम एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो वैसा तो अभी कोई है, यूनेस्को है, ये सब जगह से आप चलिए कुछ कार्य करते हैं, तो कहीं ना कहीं एक नई संस्थाओं के भी निर्माण होने की आवश्यक की हो सकता है आवश्यकता पड़े और उनका भी हो, अभी अभी तो नहीं है लेकिन अभी जो भी है उनके साथ करेंगे, उनके साथ कोऑर्डिनेशन करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी बातें उभर कर जो मल्टीलैटरलिज्म की एक नई दिशा, चाहे संख्या के क्षेत्र से आप देखें, चाहे विषय लेकर आप देखें, चाहे दिशा के निगाह से देखें, चाहे इसको आप भविष्य के बारे में देखें, तो एक निश्चित ही एक सुनहरा भविष्य की तरफ ये संदेश देता है यह इस बार का जी बीस का जो सम्मेलन हुआ है उसमें।
एम्बेसडर साहब, यहाँ पर एक और जिक्र हुआ जो एमओयू साइन किया गया to establish India Middle East Europe economic order, इसके बारे में आपसे समझना चाहेंगे और क्या ये बीआरआई का अल्टरनेटिव हो सकता है?
पहली बात तो ये जो हुआ, it was on the sidelines of G twenty, it was not part of G twenty, और कुछ देशों ने मिलके ये डिसाइड किया।
hmm. ji. जी। हम्म।
इसमें ज़रूर इंडिया को फ़ायदा होगा, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आएंगे।
हम्म।
बी आर आई से फ़र्क है ये।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि कोई भी कंट्रीज़ और इंडिया की खासकर ये फितरत नहीं है कि हम चीज़ों को किसी और कंट्री के रिएक्शन में करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम आज की तारीख में हर कंट्री से इंडिपेंडेंट रिलेशनशिप एक अपने लेवल पे डेवलप कर रहे हैं।
जी।
आ, हमारी कोशिश यह है कि हर कंट्री के साथ रिलेशनशिप के सर्कमस्टांसेस को देखते हुए किस तरह से उसको हम ऑप्टिमाइज़ करें।
हम्म। जी।
तो मैं नहीं समझता कि चाइना का बी आर आई को हम रिस्पॉन्ड करने के लिए या रिएक्शन के तरीके से, फ़र्क ये है कि चाइना के बी आर आई में चाइना स्पेंड करता है, इन्वेस्ट करता है, और एक तरीके से लोगों को बड़ी समस्या भी है क्योंकि डेट ट्रैप हो जाती है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
कई सारे कंट्रीज़ में इतना ज़्यादा डेट डाल दिया गया, प्रोजेक्ट्स लगा दिए गए जो कि प्रोजेक्ट्स उनको ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं थी और उसकी डेट सर्विसिंग में मारे जा रहे हैं और उनको अपने नेशनल एसेट्स को गिरवी रखना पड़ रहा है।
हम्म। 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 जी।
तो शायद ये भी कह सकते हैं कि हमें ये प्रोजेक्ट नहीं चाहिए बी आर आई वाले, लेकिन ये इसमें फ़र्क है क्योंकि इसमें बहुत सारे कंट्रीज़ हैं, सऊदी अरेबिया है, यू ए ई है, इंडिया है, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, अमेरिका खुद इन्वेस्टमेंट लाएगा, तो काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है इन्वेस्टमेंट देखे जा सकते हैं और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, कनेक्टिविटी बढ़ेगी, तो सारे कंट्रीज़ जो इस चीज़ों से जुड़े हुए हैं उन सबको फ़ायदा होगा।
जी। हम्म हम्म। प्रोफेसर अर्पिता, मिलेट्स पर काफ़ी जोर दिया गया, मिलेट्स, वो उसके बारे में आप क्या कहेंगे, किस तरह से इकॉनमी पर ये असर डाल सकता है, क्या देखने को मिल सकता है?
देखिए, एस डी जीज़ का एक गोल होता है कि वो सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स के बारे में बात करे और कई माने जी ट्वेंटी और ग्रेजुअली ये सस्टेनेबिलिटी की पे बात कर रहे हैं।
हम्म।
मिलेट्स इंडिया का बहुत नया वे, किनोआ वगैरह था ग्लोबली, बट मिलेट का अभी बहुत ज़्यादा सस्टेनेबिलिटी पे असर है और इसमें हमारे फार्मर्स जो poor farmers, millet growing farmers का बेनिफिट है, इसका क्लाइमेट बेनिफिट भी है because मैं मिलेट में कम वाटर वगैरह लगते हैं।
जी।
मगर सबसे बड़ी बात जो इसमें आए हैं, अगर आप इसको ध्यान से इस डॉक्यूमेंट को देखिएगा तो ये innovative financing for you know malnutrition food, children food में, यानी हम लोग जो कंसेप्ट को बोलते हैं कि कैसे हम लोग दाल मानिए दाल खिचड़ी दे रहे हैं बच्चों को खाने में, अगर खिचड़ी के साथ अंडे या कुछ और सब्जियां दिया जाए, जैसे भी हो, तो वो कैसे दिया जाएगा, उसकी फाइनेंसिंग क्या होगी।
हम्म हम्म।
तो इसमें कई सारे Innovative financing and reaching out to consumers का एंगल डाला गया है with sustainable food production. In fact India के लिए मिलेट और ऑर्गेनिक तो इंडिया के लिए बिग टेक अवे मुद्दा है, because हम लोग ग्लोबली हमारा largest number of farmers organic में है, largest there is large amount of millets जो हमारे देश में ग्रो करते हैं, ऑलरेडी हमने यूएन के अप्रूवल ले लिए। सो मिलेट का एक बड़ा बड़े तरह से हम इसको बहुत आगे ले जा सकते हैं।
हम्म।
हम लोग cross country regulatory agreement sign कर सकते हैं, uh, जो कि uh, जो ऑर्गेनिक और इस टाइप के सस्टेनेबल प्रोडक्ट्स के मोबिलिटी पे, जो ट्रेड पे, जो बार बार हर एक कंट्री में जाके उनके सिस्टम्स और स्टैंडर्ड्स को मानना पड़ता है, ये हमें आगे जाके हम इसके बारे में सोच सकते हैं कि इसको हम कैसे आगे लेके हमारी एक्सपोर्ट की बेनिफिट कर सकें।
हम्म। जी बिल्कुल। यहाँ पर एक और सवाल डॉक्टर नयन से करना चाहेंगे कि अगर हम countering terrorism and money laundering की बात करें तो उसके लिहाज से क्या कुछ देखने को मिला?
देखिए, किसी को यह उम्मीद नहीं थी कि मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म भी यहाँ पर आएगा, क्योंकि सुरक्षा से सब बात कर रहे थे कि जब इसकी स्थापना की गई थी जी ट्वेंटी की, चाहे शुरुआत में फाइनेंस मिनिस्टर्स और गवर्नर्स ऑफ सेंट्रल बैंक आया करते थे, बाद में समिट के प्रोसेस के रूप में हुआ।
हम्म।
तो अभी जैसे मैंने भी पिछले सेगमेंट में कहा कि मूलतः यह यह फाइनेंस का और का भी फोरम है, लेकिन जैसे बाकी विषय भी तो आप प्रभावित करते हैं जो आपका आर्थिक व्यवस्था को, तो इसलिए टेररिज्म आया।
हम्म। हम्म।
और टेररिज्म जैसे मैंने पिछले सेगमेंट में कहा था कि टेररिज्म का जो सबसे महत्वपूर्ण जो एक संस्था उभर कर आई है वह एफ ए टी एफ आई है।
हम्म। जी।
और एफ ए टी एफ का इसने कई रूप का, जिसमें देखिए प्रोलिफरेशन फाइनेंसिंग की भी इसमें बात की जा रही है, और उसके साथ साथ टेररिज्म का तो है ही, बाकी भी जो क्रिमिनल नेटवर्क्स हुए वो भी इसके अंदर आ सकते हैं अगर ठीक से क्रियान्वित किया जाए। और पिछले कई वर्षों से एक विश्व समुदाय एफ ए टी एफ के माध्यम से काफ़ी हद तक बहुत ही अच्छे अच्छे कार्य कर चुके हैं और इसके अंदर भी कई सारे प्रगतियां हुई हैं, जैसे गाइडलाइंस बनाने का हुआ है, बड़ा ही कॉम्प्रिहेंसिव इनका गाइडलाइंस, जैसे कि हम अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन में या कानूनी अध्ययन भी कर सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय कानूनी अध्ययन में सॉफ्ट लॉज कहते हैं। ये बाइंडिंग भले नहीं हो, लेकिन एक तरह से वो सारे राष्ट्रों को एक देता है प्लेट में एक कि आप इसको अपने कंट्री में ला सकते हैं और इसको अगर आप क्रियान्वित करें तो आप अपने कानून के रूप में तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो इस तरह से जितने सदस्य देश हैं वो इन इन सारे गाइडलाइंस को, जो कि पूरे की पूरी मल्टीलैटरलिज्म के भी हमने बात की थी, पूरी की कई कई ऐसे लोग जिनका अनुभवी कहेंगे हम, विकसित भी नहीं कहेंगे, अनुभवी राष्ट्र आपस में बैठकर इन्होंने गाइडलाइंस तय किया है कैसे इनसे लड़ाई किया जाए, कहाँ से बैंकिंग में इसको हम फ़ायदा, बैंकिंग सेक्टर को हम बता सकते हैं कि अपने जो भी गाइडलाइंस हो, चाहे अपने जो भी नोटिफिकेशन हो, उसमें ये सारी इन चीज़ों पर सजग रहो, इस पर अलर्ट रहने की थोड़ी आवश्यकता है, कहाँ से पैसा आ रहा है, किसे जा रहा है, इसका एक डेटाबेस, अभी डेटाबेस की बात हो रही थी, इसके डेटाबेस तैयार करो, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने की बात हो रही है कि आपस में अगर हम साझा करेंगे सूचनाओं को तो बहुत समस्या ऐसे भी हल हो जाएगी, साथ मिलकर उनको पकड़ने की बात हो रही है।
हम्म। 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 हम्म।
तो एफ ए टी एफ एक बहुत ही तेज़ी से एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था के रूप में बढ़ रही है और इसमें इस पर इस पर जी बीस में इस पर विशेष जोर दिया गया है।
जी। हम्म।
और अगर आप देखेंगे पाकिस्तान की प्रक्रिया, वो पाकिस्तान बौखलाए हुआ है, यद्यपि एफ ए टी एफ की बात नहीं कर रहा है, लेकिन उसके बौखलाए हुए कई लेख आए हैं, तो उन्हें लग रहा है कहीं पूरे की पूरी दुनिया ही उनके खिलाफ न हो जाए।
हम्म। जी।
तो आतंकवाद का जो मसीहा बनकर चारों तरफ एक जननी बने हुए थे, तो जननी पर भी एक असर आने की उम्मीद की जा रही है।
जी।
फेरों के लिए खड़े हो जाइए।
शादी का ख्याल आए तो सपनों से निकलकर शादी डॉट कॉम पे आए।
Download now.
Ambassador साहब, आपसे जानना चाहेंगे, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं achievements of India's presidency of G twenty summit, इस पर आपका कंक्लूडिंग रिमार्क।
जी। देखिए, जैसा पहले जिक्र हुआ कि बड़ा सक्सेसफुल कंक्लूजन रहा और इंडिया ने एक बैलेंस और मॉडरेट रास्ता दुनिया को दिखाया।
हम्म। हम्म।
मेरा ख्याल है टाइमिंग बहुत अच्छा था
जी।
कि अगर ये समिट इंडिया में सात आठ साल पहले हो रही होती तो उतना असर नहीं होता।
हम्म। हम्म।
अब चूंकि इंडिया ने ये रोल अदा किया और इंडिया की ग्लोबल स्टेज पे ऑलरेडी एक स्टैंडिंग है, उस स्टैंडिंग में भी बहुत इजाफा हुआ।
हम्म। हम्म।
मैं समझता हूँ कि ऐसा कह सकते हैं कि it heralds the arrival of India on the world stage.
Hmm.
India को अब एक सक्रिय, सकारात्मक और इम्पोर्टेंट पावर मानने में कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
Now as far as G twenty is concerned, G twenty is work in progress, I would believe.
hmm. hmm.
सभी संस्थाएं ऐसी शुरू होती हैं, बीस एक साल कोई बहुत बड़ा टाइम नहीं है संस्था के लिए। और जैसा कि जिक्र हुआ कि अभी कोई बाइंडिंग चीज़ें नहीं हैं यहाँ पे, डिस्कशन होता है, it's a dialogue forum.
हम्म।
और uh, लेकिन सभी मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस इसी तरह से शुरू होते हैं। जो जिस इंस्टीट्यूशन में टूथ है, टीथ है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, वो कुछ काम नहीं करती है, वो इनइफेक्टिव हो गई है।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से अब आप यूएन के कंपैरिजन में देखें तो जी ट्वेंटी में हर साल समिट मीटिंग होती है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में तो हर साल समिट मीटिंग नहीं होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
यहाँ पे हमारे फॉरेन मिनिस्टर्स भी मिलते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर्स भी मिलते हैं, सेंट्रल बैंक गवर्नर्स मिलते हैं, सब तरीके के लोग बाग मिल रहे हैं।
जी। हम्म।
तो एक कॉम्प्रहेंसिव एजेंडा आप डिस्कस कर रहे हैं और कंट्रीज आपस में डिस्कस करके रेंज ऑफ इश्यूज, और धीरे धीरे जैसे मैंने कहा कि पॉलिटिकल सिक्योरिटी इश्यूज ऑलरेडी आ गए हैं और उनको धीरे धीरे और तूल मिलेगा और इम्पोर्टेंस मिलेगी।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि दुनिया के ताकतवर
हम्म। हम्म।
economically large countries, they are also politically powerful countries.
hmm. जी।
तो वो कंट्रीज सा, हर साल एक साथ इकट्ठा होते हैं और दुनिया के हज़ारों इश्यूज़ पे, सारे इश्यूज़ पे डिस्कस करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडिया को मौका मिला इस वक्त में जी ट्वेंटी को लीडरशिप देने के लिए और कहीं पे भी नहीं चूके, सब्सटेंटिव तरीके से बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा, ऑर्गेनाइजेशनल तरीके से बहुत अच्छा रहा।
जी। हम्म। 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 हम्म।
So I think India has covered itself in great glory.
जी बिल्कुल। प्रोफेसर अर्पिता, आपसे भी एक concluding remark, achievement of India जो G twenty summit India New Delhi में हुआ।
अगर अचीवमेंट की बात की जाए तो everybody is saying it is a ten on ten, तो अचीवमेंट तो एक्सेलेंट रहा।
हम्म।
और जी ट्वेंटी का सबसे बड़ा चीज़ जो आज हम लोग शायद मिस कर गए वो है ट्रायो का। जी ट्वेंटी में एक साल पहले से प्रिपरेशन होता है और अगले साल तक चलता है।
बिल्कुल।
सो, यहाँ नहीं कि हमें अचीवमेंट हुआ नहीं है, अभी एक साल और बाकी है। और ये साल है कि इस बार के जो लीडर्स डिक्लेरेशन हुआ है उसमें से जो इंडिया की जो इंटरेस्ट है और ब्राज़ील की जो इंटरेस्ट है, जो तीन कंट्री के इंटरेस्ट है, वो डेवलपिंग कंट्री इंटरेस्ट को ब्राज़ील प्रेसिडेंसी में भी पुश करना है और ये सबसा सबसे बड़ा काम है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
और ये है एक्चुअली आप जो भी, भी कोई कंट्री का अचीवमेंट इन जी ट्वेंटी देखते हो, एक साल की नहीं देखते हो, आप तीन साल के अचीवमेंट देखते हो।
हम्म। हम्म। जी।
तो मेरे मेरे ख्याल से अगर हम इस इस स्पीड पे कंटिन्यू करें तो ज़रूर तीन साल बाद अगर कोई देखेगा तो India will be one of the most successful host of G twenty.
जैसे कि अभी प्रोफेसर अर्पिता ने कहा कि अभी ढाई महीने बाकी हैं कहा जाए तो इंडिया की प्रेसिडेंसी के, और साथ में एक साल तक और रहेगा अगर बात करें जैसे कि ट्रायो की बात की है तो उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, अभी तो प्रधानमंत्री जी ने इसको अभी डिजिटल बात की, उसको डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करने भी जा रहे हैं और ऑनलाइन मीटिंग करने के भी उन्होंने पेशकश रख दी है।
जी। जी।
और जो सारे अधिकारी जो लगा कि छुट्टी हो गई तो उनको उन्होंने छुट्टी दी नहीं, अभी कहा कि अभी अभी काम बाकी है, अभी तो इसलिए अभी काम तो अभी चल ही रहा है ऐसा सब।
हम्म। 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 जी।
लेकिन देखिए इसमें क्या-क्या उपलब्धि हुई, जिसे कहे कि एक अभी हमने बोला था कि एक एकीकृत और समावेशी जो एक जो जो दिशा थी, इस जो घोषणा पत्र में हमें स्पष्ट नज़र आती है, हर लोगों के लिए जगह है।
हम्म।
और यह यह फोरम भी सबको साथ लाने की फोरम है, चाहे वह विकासशील देश है, विकसित देश है, जनतांत्रिक देश है, गैर जनतांत्रिक देश है, पाश्चात्य देश है, गैर पाश्चात्य देश है, तो उनको भारत ने एक बड़ा ही नेतृत्व प्रदान किया। दूसरी चीज़ जो लग रहा था कि चीन बड़ा ही आजकल अफ्रीका को भी ला रहा है, उधर ला रहा है, हर जगह से विकसित देशों का ग्लोबल साउथ जिसे वैश्विक दक्षिण कहते हैं, उसका नेतृत्व लिया जा रहा है। लेकिन ऐसे क्षण में जो नेतृत्व की आवश्यकता थी उस समय वो कहीं कहीं भटके हुए नजर आए। तो इस भटकाव से भारत ने एक निश्चित ही फायदा उठाया और एक पूरे के पूरे वैश्विक दक्षिण को एक ज़बरदस्त नेतृत्व दिया है, जो आने आने आज आगे आने वाले समय में याद किया जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीसरी बात जो मैं कहूँगा संस्कृति का, एक संस्कृति का भी एक नया रूप इन्होंने प्रस्तुत किया। संस्कृति केवल बस आनंद उठाने का ही विषय नहीं, वरन आर्थिक विषय भी हो सकता है।
जी।
तो इस आर्थिक विषय को कल जैसे आप पढ़ेंगे उसमें तो एक एक उसका facilitation facilitation of development growth का भी उसका एक रूप नया देखने को उन्होंने लाया है। सांस्कृतिक धरोहर तो रहेगी ही रहेगी, सांस्कृतिक सांस्कृतिक धरोहर का किस तरह से विकास के क्षेत्र में, चाहे उसका व्यापार के क्षेत्र में, अगर अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में हो, इस पर भी भले ही ज़्यादा स्थान नहीं दिया गया है, लेकिन वो एक एक सोच, नई सोच निश्चित ही उत्पन्न करने जा रहा है।
हम्म।
जो महिलाओं की हमने तो बात की ही की, साथ साथ एक महिलाओं के भी उत्थान के लिए जिस तरह से एक बड़ा ही अलग सा अप्रोच इस पर लिया गया है, उनके स्किल्स डेवलपमेंट से लेकर उनको किस तरह से उनको एम्प्लॉयमेंट जो होता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन अपने बहुत जब मल्टीलैटरलिज्म की बात की, वहाँ भी उनके वेजेज में, उनके मजदूरी कहिए या उनका जो सैलरी कहिए, जो भी कहिए, उसमें उन्हें कहीं भी गैप नहीं होना चाहिए।
हम्म।
साथ साथ बीस सौ तीस तक कम से कम तीस तीस पचास प्रतिशत उसमें डिजिटल डिवाइड को कम करने की बात की गई है। तो एक तरह से बड़ा ही ध्यान महिलाओं के सशक्तिकरण पर दिया गया है।
हम्म। हम्म।
और और इन सबसे निश्चित ही एक एक नई सोच, जो सबसे बड़ी चीज़ है कि एक नई सोच जो एक पुराने संस्थाओं में एक नई सोच भरने का कार्य भारत के इस सम्मेलन में किया गया, जो प्रेसिडेंसी में किया गया, तो उसके लिए निश्चित ही है पूरी की पूरी टीम और प्रधानमंत्री जी को मैं बधाई देना चाहूँगा।
हम्म। हम्म। जी, thank you so much. आप तीनों स्टूडियो में आए और इतनी महत्वपूर्ण, इतनी अहम जानकारी दी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे तीनों ही गेस्ट ने बताया कि जो प्रेसिडेंसी इंडिया की थी G twenty summit, eighteenth G twenty summit New Delhi में हुआ, उसमें किस तरह के अचीवमेंट इंडिया ने किए और बहुत ही सक्सेसफुल रहा ये पूरा का पूरा जो फोरम था जो और इंडिया न सिर्फ एक पावरफुल बल्कि एक रिस्पॉन्सिबल कंट्री के तौर पर निकल कर आया है, उभर कर आया है। हमारी इस खास पेशकश में फ़िलहाल इतना ही। हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा इस पर आप भी अपनी राय दे सकते हैं। इसके लिए हमारा ईमेल आईडी है D D Urdu specials at Gmail dot com. इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।
गोल्डी।